आपका दीपक आज फिर से एक फिलिप्स का न्यू जूसर मिक्सर ग्राइंडर लेकर आए हो आपके सामने और इसके बारे में जानेंगे अब्राइंगे और इसके बारे में इसकी फिचर जानेंगे कि क्या है और मॉडल है एच एल 7581 ठीक है इसकी अंबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे क्या कुछ आपके अन्दर तो आईए इसकी अन्वोक्सिंग करते होते हैं कि अच्छी है इवन ट्रांस्पोर्ट में आता होता है तो बहुत ही अच्छा मॉडल लई है कंपेक्ट है और आजकल आप देखेंगे कि कस्टमर्स की या लोहों की इंक्वाइडीज है कि कंपेक्ट से कंपेक्ट मोटर हो और स्लीक हो देखने में अच्छा लगे तो उस चीज के उपर यह बिलकुल खराव तबता है यह पोड़क्ट यह उसकी जूसिंग के लिए नो इसके अंदर हम मिकालेंगे इसकी ग्रैंडियों के लिए जार सागे स्टैनल स्टील के अंदर जार बर्चन स्टील के बाद एक आपका ब्लैंडिंग जार होता है जिसमें आप कोल कोटी लसी बनाना से एक बगरा बनाते हैं इसके बाद इसके अंदर आपका चत्नी जार है इसके अंदर है इसमें आप स्मूदी बनाना है आपने कोल कॉफी लसी बनाना से एक जो भी है आप इसमें बना सकते हैं यह आपकी ड्राइ इंबेट ग्रैंडिंग के लिए जार होता है ठीक है जी उसके बाद यह आपका चत्नी जार होता है चोटे वाला इसके बाद यह जूसर है कंपक्त मॉल है तो इसकी असेंब्लिंग करेंगे हम जानेंगे इसमें अधर ब्रैंड से खास वीचर किया है एक तो यह लॉकिंग बहुत अच्छा है और खास कर मुझे यह पसंद आया है क्योंकि इसके अंदर जो लॉकिंग है वह बहुत अच्छी है सिंपल ट्विस्ट पर खुल जाता है ऐसे एवन कोई क्लैंप नहीं है जो आप बार बार ऐसे करते रहो प्रफिक के लिए देखेंगे वह बीच में यहां पर आता है जो फूर्स की पल्पिंग है वह यहां पर आती है जूस आपका यहां से साइड में खोलने के लिए भी ब प्रेट है और लगाने के लिए सिंपल इसके उपर रखा आपने और ऐसे ट्विस्ट कर दिया यह ब्लेड है नीचे की तरफ उसकिया प्रह से लग जाता है सिंपल और यह भी आपका सिंपल करके लग जाता है सिंपल एजी टॉक्टे बात करें इसकी मोटर की 600 वाट की इसक और यह मॉडल आपका दूसर मिक्सर ग्राइंडर मॉडल सीरीज है जी HL 7518 बहुत अच्छा मॉडल है कंपैक्ट मॉडल है देखें और रिव्यूज बाइबाइब